इसके एफ इंडिया लिमिटेड अगेन पॉट इंसलेरी इसमें काफी बुलिश रहता ही हूं मैं और रोलर बेरिंग्स की एक बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही पुरानी कंपनी और अच्छा पोजीशन है मार्केट में उसमें तो कोई दो रहा ही नहीं से स्टॉक करेक्टेड है वैसा तो खराब है जो इंवेस्टेट थे उनके लिए बट जिनको नई एंट्री लेनी है और ऐसे मार्केट में जब मार्केट में लगता है कि पचीछ दार का लेवल अब क्या आइडिया घूंडे तो कुछ आइडिया ऐसी है और उनमें से एक है जहांपे आपको रिस्क रिवाड रिशियो बहुत बैडिया मिलेगा अपने टूंडेड डेमाज के आजपास ये स्टॉक है नीचे से रिकवर कर रहा है तो मुझे लगता है बहुत बढ़िया स्टॉक है फंडामेंटल्स तो इनफेक्ट बहुत बढ़िया इतनी पुरानी कमनी स्टॉडिश कंपनी 30 का रिटर्न और कैपिटल एंप्लोइट 22 का रिटर्न और इक्विटी पिसले तीन साल में प्रॉफिट की क्या एकर 23 परसेंट डिविडेंट डिल धाई परसेंट कौर्टरली रिजल्स ठीक ठाक बोलूँगा 155 करोड के सामने 160 करोड का पैट था थोड़ा सा मार्जिन्स थोड़ा कम हुआ था पर टॉप लाइन बढ़के आई है टीटेम बेसस पर हाइस्ट अबर टॉप लाइन पर कंपनी बैठी भी है तो मुझे लगता कि यह स्टॉप को बिल्कुल लेना चीह है इन लेवल्स पर और जो मैं टार्गेट दूँगा झाल def Eastern से किरूपह है झालगेट लाइरा घौक को बिल्ली है przed अजबेद का मैं जाता कि भी लगरके यह लृप स।